हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, हम IIT-JAM 2005 का mathematics का paper पढ़ रहे हैं और क्वेश्चन नंबर 6 पे पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कहता है, let A be a 3 cross 3 matrix with eigen value. Eigen value क्या है, 1 माइनस 1 एंड 3। देन हमारे पास जो शो करना है वो करना है हमारा A square plus A is non singular, A square minus A is non singular, A square plus three A is non singular, A square minus three A is non singular. Friends, non singular matrix कब होता है? नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स ऐसा मैट्रिक्स होता है जिसकी कोई भी आइगन वैल्यू जीरो ना हो, यानी कि ऐसा मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट जो हो वो जीरो के इक्वल ना हो। तो इस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं कि कोई भी हमारे पास मैट्रिक्स है अगर उसकी वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है तो वो हमारे पास नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होता है। या डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल नहीं है या कोई भी आइगन वैल्यू, एक आई, एक आइगन वैल्यू अगर जीरो आ जाती है तो उस कंडीशन में वो हमारे पास सिंगुलर हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम डिफाइन कर रहे हैं। पहले हम गिवन दिया है हमारे 1 माइनस 1 एंड 3 are the eigen value of A. अगर ए की आइगन वैल्यू ये है तो ए स्क्वायर की आइगन वैल्यू इनका स्क्वायर हो जाएगा, तो वो हो जाएंगी 1 1 एंड 3। अब फ्रेंड्स, अगर हम देखते हैं ए स्क्वायर प्लस ए, तो इसकी हम अगर आइगन वैल्यू देखते हैं तो जो ए स्क्वायर प्लस ए जो ए की वैल्यू जो माइनस वन थी उसके करस्पॉन्डिंग इसकी एक वैल्यू जो आइगन वैल्यू आएगी वो 1 माइनस 1 इक्वल टू जीरो आ जाएगी। यानी जो हम पहले देखते हैं ए स्क्वायर प्लस ए की आइगन वैल्यू क्या होंगी हमारे पास, वो होंगी 1 के करस्पॉन्डिंग 1 प्लस 1 इक्वल टू 0, या इसको कहते हैं 1 स्क्वायर प्लस 1, ये 1 के स्क्वायर, ये माइनस 1 के करस्पॉन्डिंग माइनस 1 स्क्वायर प्लस माइनस 1 इक्वल टू 0। तो ये हमारे पास ये तो 2 है, ये 0 है, तो एक आइगन वैल्यू हमारे पास 0 आ गई। इस तरह यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास ये टर्म 0 आ जाएगी। इस तरह इसमें भी एक हमारे पास टर्म 0 आ जाएगी। Now eigen value of A square plus three A की देख रहे हैं हम, तो आइगन वैल्यू ऑफ इस पे चेक कर रहे हैं, इस पे या इस पे भी देखेंगे, हम सभी पे चेक कर सकते हैं, एक एक पे चेक करनी होती है हमें फ्रेंड्स। तो ये हो गया हमारे पास ए स्क्वायर प्लस थ्री ए की आइगन वैल्यू देखते हैं तो हम चेक करते हैं 1 प्लस थ्री डॉट ए, यानी कि 1 तो इसका 1 का स्क्वायर और थ्री डॉट ए यानी जो ए की आइगन वैल्यू थी 1, तो उसके करस्पॉन्डिंग इसकी 4। इसी तरह ए स्क्वायर प्लस थ्री ए की अगर माइनस वन के करस्पॉन्डिंग देखते हैं तो माइनस वन का स्क्वायर 1 हो जाएगा प्लस थ्री डॉट माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस टू। इसी तरह नाइन प्लस यानी ये तो ए स्क्वायर वाली जो टर्म थी ये nine plus three dot three, तो ये हो जाएगा 18, यानी कि इसकी जो आइगन वैल्यू है कोई भी आइगन वैल्यू 0 के इक्वल नहीं है। There is no eigen value of A square plus three A which is equal to 0। तो उस कंडीशन हम कहेंगे कि ये जो <coughs> मैट्रिक्स है वो हमारे पास नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, यानी कि ए स्क्वायर प्लस थ्री ए जो है वो एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। Thank you friends.